एक तारा किस।
Photo se sad reels kaise banaye। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने instagram ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन होगा आपको अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद ऊपर आपको एक प्लस बटन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे reels लिखा हुआ दिख जाएगा टॉप में, इस पे क्लिक करना है। reels पे क्लिक करने के बाद से आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब अपने गैलरी से जो भी सैड फ़ोटो है उसको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हम अपने गैलरी में सैड फ़ोटो रखे हैं तो यहाँ पे मैं फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया। हमारा फ़ोटो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। अगर मान लो फ़ोटो अच्छा नहीं लग रहा है, बैक करना चाहते हो तो यहाँ पे इंटू के चिन्ह पे क्लिक करोगे तो बैक आ जाओगे। दूसरी फ़ोटो की भी सेलेक्ट कर सकते हो, जो आपको पसंद है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये वाला भी फ़ोटो काफ़ी अच्छा है, इसे ही हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे नीचे आपको एडिट वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक छोटा सा आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और फिर से उसी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद से फिर से आपको इसी आइकन पे क्लिक करना है और उसी फ़ोटो को फिर से सेलेक्ट कर लेना है। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका फ़ोटो आ जाएगा। अब ये आपका जो वीडियो बनेगा पंद्रह सेकेंड का बनेगा यहाँ पे, ठीक है। तो नॉर्मल हमारा वीडियो इस तरीके से दिख रहा है, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है। तो इसके लिए हम इसमें कुछ अट्रैक्टिव इफेक्ट वगैरह डालेंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले फ़ोटो पे क्लिक करेंगे। फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे देखिए एडिट वीडियो पे ही क्लिक कर देना पहले। और इस जो फ़ोटो है, फ़ोटो की साइज़ आपका एक फ़ोटो का साइज़ यहाँ पे पाँच सेकंड दिखा रहा है, तो इसको आपको कट कर देना है। जैसे कि इस तरीके से आप बड़ा कर लेना और इसको कट कर लेना। तो मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ और पाँच सेकंड है तो इसको हम तीन सेकंड यानी ढाई सेकंड पे कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं ढाई सेकंड आधा आधा कर देता हूँ, फिफ्टी फिफ्टी। ओके, यहाँ पे स्प्लिट है, स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे, कट हो जाएगा। फिर से इस फोटो को भी आधा आधा कर लेंगे, यहाँ पे कर दिया और इसको यहाँ से कट कर देंगे। देखिए स्प्लिट लिखा हुआ दिख रहा है, स्प्लिट पे आप क्लिक करोगे तो ये कट हो जाएगा। ओके, इस तरीके से इसको भी कट कर देना है फिफ्टी फिफ्टी करके। ओके, यहाँ पे इसको भी कर दिया। अब इतना काम करने के बाद से हमारा फ़ोटो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अभी भी इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा हुआ है, सिंपल चलेगा, लेकिन इस पर हम इफेक्ट डालेंगे। उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो एक छोटा सा आइकन दिखेगा, हर फ़ोटो के बीच में छोटा वाइट बॉक्स टाइप का आपको दिखेगा। इस पर क्लिक करना है, जो वाइट बॉक्स दिख रहा है यहाँ पे कुछ इस तरीके से ट्रांजिशन आपको दिख जाएगा, देख सकते हैं कुछ इस तरीके का ट्रांजिशन। तो आपको जो ट्रांजिशन यहाँ पे अच्छा लगे वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ये वाला फ्लेयर जो है इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। ओके, और यहाँ पे जो दूसरा वाइट बॉक्स है इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ और ही हम सेलेक्ट करेंगे दूसरा ट्रांजिशन।
सो यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट कर लेते हैं, डन कर दिया। फिर इस तीसरे वाले पे क्लिक करेंगे, इस पे फ्लेयर वाला सेलेक्ट करेंगे, डन कर देंगे। अब उसके आगे वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट कर लेते हैं, डन कर देंगे। और यहाँ पे फ्लेयर सेलेक्ट कर लेंगे, फ्लेयर जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे वो जो ग्लिच है, ग्लिच को हम सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया। अब प्ले करेंगे तो कुछ इस तरीके का हमारा फ़ोटो पे इफेक्ट आ गया, देख सकते हैं। अभी भी एक चीज़ ऐड करना है इसमें, फ़ोटो पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखिए हमारा फ़ोटो जो है ना, फ़िल्टर का आइकन दिख रहा है, उसके जस्ट आप स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे देखेंगे तो म्यूजिक आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। और आपका फ़ोटो सैड है तो सैड ही सॉन्ग लगाना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे बहुत सारा सॉन्ग दिख जाएगा। अगर इसमें कोई सैड सॉन्ग आपको नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे सर्च म्यूजिक पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जो भी सैड सॉन्ग है उसका नाम यहाँ पे टाइप कर देना है, या फिर आप लिख सकते हैं सैड सॉन्ग। सैड सॉन्ग लिखेंगे तो जो भी सैड सॉन्ग रहेगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। सो मैं ये वाला सॉन्ग सेट कर लेता हूँ, ये काफ़ी सैड है तो इस पर क्लिक करेंगे, साउंड कम कर लेते हैं, सॉन्ग आ जाएगा। यहाँ से सॉन्ग को हम मैनेज भी कर सकते हैं। मैनेज करने के बाद से डन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही डन पे क्लिक करेंगे हमारे इस वीडियो पे सॉन्ग ऐड हो जाएगा। मैं सुना देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड हो गया। अब यहाँ पे फ़िल्टर का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक फ़िल्टर सर्च कर लेंगे जिसका नाम हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे टाइप करना है broken, okay, broken, broken type करना है। फिर आपको हार्ट लिख देना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको दिख भी रहा है ब्रोकन हार्ट, तो यहाँ पे लिख लेते हैं हार्ट, ओके, ब्रोकन हार्ट हमने लिख दिया। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा ब्रोकन हार्ट हमको फिल्टर दिख रहा है, तो क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके का दिख रहा है ब्रोकन हार्ट। ओके, तो आपको ये वाला ब्रोकन हार्ट सेलेक्ट करना है। ये जो मिरर वाला है ना, ये वाला काफ़ी सैड है, देख सकते हैं। कांच आपको दिख रहा है यहाँ पे, देखिए कुछ इस तरीके का। सो ये काफ़ी सैड वाला है और उसी तरीके का एक कांच भी दिख रहा है, तो ये वाला आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद से यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करोगे यहाँ पे एडिट कवर पे क्लिक करना है और कवर सेलेक्ट कर लेना है, डन कर देना है। और राइट कैप्शन पे क्लिक करके जो सॉन्ग लगा है उसका टाइटल लिख सकते हैं या फिर लिख सकते हैं अपने मूड के हिसाब से। सैड अगर वीडियो है तो सैड लिख सकते हैं, sad या मूड ऑफ लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख दिया mood off. Okay, mood off one लिख दिया। यहाँ पे हार्ट बीट लगा लगा देंगे जिससे लोगों को पता चले कि मतलब थोड़ा फीलिंग जो है सैड है बंदा, इस तरीके का। तो आपको इस तरीके से लगा लेना है। हैशटैग वगैरह जो भी है ना अच्छे से यहाँ पे भर लेना है। उसके बाद से सिंपल आपको शेयर पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही शेयर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शेयरिंग टू reels लिखा हुआ आएगा, होम पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक बार रिफ्रेश कर देना है ताकि आपका reels जो है जल्दी से अपलोड हो जाए। देखिए अपलोड भी हो गया, मैं सुना देता हूँ। सो दोस्तों वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, एक प्यारा सा कमेंट करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।